नमस्कार साथियों, मेरा नाम है कपिल। हमारी कंपनी का नाम है Gurudev real estate developers private limited. साथियों, हम Yamuna expressway, नोएडा इंटरनेशनल airport way, film city और इंडस्ट्री से रिलेटेड आपको Yamuna Expressway के अपडेट्स हम दिखाते रहते हैं अपने वीडियो के माध्यम से। और आज फिर एक नई वीडियो लेके आए हैं आपके लिए। नई वीडियो आपको एकदम बड़े ट्रांसपेरेंसी के साथ एक एक चीज़ हम समझाने की कोशिश करेंगे। एयरपोर्ट से रिलेटेड वीडियो है। एयरपोर्ट का जो सुरक्षा खाका तैयार किया गया है उस सुरक्षा खाका से रिलेटेड पूरी वीडियो है। जो वाटर मैनेजमेंट सिस्टम होगा उससे रिलेटेड, इमिग्रेशन डिपार्टमेंट से रिलेटेड आपको डिटेल में पूरा ब्यौरा मैं इस वीडियो के माध्यम से दूंगा। साथियों, नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट देश का सबसे बड़ा एयरपोर्ट है, उसकी सुरक्षा भी चाक चौबंद ये करेंगे साथियों। तो उसके लिए क्या इनकी प्लानिंग है, अब उस पर प्रकाश डालते हैं। आइए साथियों, सबसे ऊपर आप देख रहे हैं नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट से बड़ी खबर, हवाई अड्डे की सुरक्षा होगी CISF के हवाले। CISF का मतलब है सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स। ये एक पैरामिलिट्री फोर्स है और ये मेनली इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी करती है। उसमें एयरपोर्ट की सिक्योरिटी हो गई, मेट्रो की सिक्योरिटी हो गई, या कोई गवर्नमेंट प्लांट है उसकी सिक्योरिटी हो गई। तो CISF का काम है इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स। भारत के अंदर ज़्यादातर इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी CISF करती है। तो आप इसके नाम से मैचिंग भी कर रहे होंगे, आपको समझ आ रहा होगा सेंट्रल CISF का मतलब है इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स। केंद्र की जितनी भी संस्था हैं सबको ये सिक्योरिटी प्रोवाइड करती है। तो साथियों, आगे बात करते हैं वाटर मैनेजमेंट, मौसम सिस्टम, कस्टम और कार्गो समेत कई मुद्दों पर लगी शासन की मोहर। एक मीटिंग हुई लखनऊ में 6/7/2022 को, जिसके अंदर इन इन मुद्दों पे हम बात कर रहे हैं, इन इन मुद्दों पर मोहर लग चुकी है। और CISF ने पूरा प्लान तैयार करके, सिक्योरिटी प्लान एयरपोर्ट का तैयार करके शासन को दिया और उसके बाद उस पर मोहर लगी। तो अभी हम उस पर बात करते हैं साथियों। नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट को लेकर 6/7/2022 बुधवार को उत्तर प्रदेश शासन ने हाई लेवल बैठक हुई। इस बैठक में एयरपोर्ट की सुरक्षा, वाटर मैनेजमेंट, मौसम सिस्टम, कस्टम और कार्गो समेत कई मुद्दों पर अहम चर्चा हुई, जिसमें इसका फैसला हो गया है कि देश के सबसे बड़े हवाई अड्डे की सुरक्षा CISF करेगी।
साथियों, CISF एयरपोर्ट की सुरक्षा में पहले से परफेक्ट है। सपोज करो उत्तर प्रदेश के अंदर एयरपोर्ट बन रहा है और उत्तर प्रदेश सरकार अपनी किसी फोर्स से अगर एयरपोर्ट की सुरक्षा कराना चाहे और उसमें कोई प्रॉब्लम आए तो ये एक बहुत बड़ा सवाल होगा। इसलिए जो एक्सपर्ट है, ऑलरेडी चीज़ों को करती आ रही है, उसको ही ये जिम्मेवारी सौंपी है, क्योंकि उनका बना बनाया प्लेटफॉर्म है, उनको ज़्यादा उसके लिए कवायद नहीं करनी पड़ेगी। उनका प्रॉपर सिस्टम है, सिस्टम के हिसाब से वो अपनी सिक्योरिटी करते हैं। तो साथियों, इसीलिए CISF को ये नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट की सिक्योरिटी का खाका दिया गया है, जिम्मेवारी दी गई है। अब बात करते हैं इसके अलावा वाटर मैनेजमेंट की चर्चा। पंद्रह दिन गंग नहर से पानी मिलेगा और तीन बड़े वाटर टैंक बनाने होंगे। इसके अलावा ज़रूरत पड़ने पर ट्यूबवेल से पानी ले सकते हैं। प्रत्येक बिल्डिंग में रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम लगाना जरूरी होगा। साथियों, मैं बता दूं आपको, गंग नहर से केवल पंद्रह दिन पानी मिलेगा एयरपोर्ट को। रीज़न है कि पंद्रह दिन गंग नहर एयरपोर्ट को पानी देगा और पंद्रह दिन किसानों को देगा, आगे के जो किसान हैं। तो उन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए पंद्रह दिन के लिए नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट के लिए गंग नहर पानी मुहैया कराएगा और उसके बाद तीन बड़े वाटर टैंक बनाने होंगे और ट्यूबवेल से भी पानी ले सकते हैं अगर इमरजेंसी है तो। सभी सभी प्रत्येक बिल्डिंग के अंदर वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम होगा कि बरसात के पानी को इकट्ठा करके भी आप यूज़ में फ्यूचर में ले सकते हैं। इसीलिए सभी बिल्डिंगों के अंदर वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम होगा। साथियों, इन्हीं सभी मुद्दों पर लगी फाइनल मोहर। jewar Airport संयुक्त समन्वय समिति की बैठक में कस्टम, इमिग्रेशन, CISF, मौसम विभाग के अलावा Noida international airport limited, Yamuna international airport private limited के अधिकारी शामिल हुए। बैठक में बताया गया कि CISF ने एयरपोर्ट का सुरक्षा प्लान तैयार कर लिया है। सुरक्षा प्लान में बताया गया है कि एयरपोर्ट की सुरक्षा किस तरह से होगी, कहां-कहां जवान तैनात किए जाएंगे। बैठक में इस बात पर भी चर्चा हुई कि एयरपोर्ट परिसर कस्टम, इमिग्रेशन और मौसम विभाग का भी दफ्तर बनाया जाएगा। सभी डिपार्टमेंट का ऑफिस एयरपोर्ट के ऊपर होगा साथियों, उसका ऑलरेडी खाका तैयार हो चुका है। टाटा प्रोजेक्ट को मिला निर्माण का जिम्मा। आपको बता दें कि नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर निर्माण कार्य का जिम्मा टाटा प्रोजेक्ट्स को मिला है। टाटा प्रोजेक्ट्स रनवे और काफी निर्माण कार्य करेगी। टाटा प्रोजेक्ट्स इस वक्त दिल्ली में संसद भवन की नई इमारत, Mumbai trans harbour link, eastern और वेस्टर्न फ्रंट कॉरिडोर के अलावा मुंबई, पुणे, दिल्ली, लखनऊ, अहमदाबाद और चेन्नई में मेट्रो परियोजनाओं पर काम कर रही है।
टाटा जो भी निर्माण कर रही है वो इसमें सारी चीज़ मेंशन है, इसीलिए टाटा को जिम्मेवारी दी गई है। ऑलरेडी बहुत सारी वीडियो में हम डिस्कस कर चुके हैं। आईसीएडी एयरपोर्ट को बनाएगी डिजिटल। नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट जेवर का निर्माण कार्य शुरू हो गया है। यह एयरपोर्ट पूरी तरह से डिजिटल होगा। YIAPL ने मास्टर सिस्टम इंटीग्रेटर MSI सलाहकार के रूप में आईकैड से समझौता किया है। दुनिया में डिजिटल हवाई अड्डे के निर्माण के लिए आईकैड की एक अलग पहचान है। साथियों, नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट डिजिटल होगा, प्रॉपर सिस्टमेटिकल चीज़ें होंगी, उसके लिए इन्होंने आईकैड को इन्वॉल्व किया है प्रॉपर प्लानिंग के साथ। सबसे पहले इन्होंने बेस पे काम किया, एयरपोर्ट के बेस पे काम किया। अब एयरपोर्ट पे जो आने वाली सर्विसेज हैं जिनकी ज़रूरत इन्हें फ्यूचर में पड़ेगी, उनको प्री प्लान लेके चल रहे हैं ताकि 2024 30 सितंबर 2024 का जो टारगेट है उससे पहले कहीं इनको कोई प्रॉब्लम फेस ना हो, टाइम का डिले ना हो, इसलिए सब अपना अपनी जिम्मेवारी के साथ अपना काम लेके चल रहे हैं साथियों। तो ये मैंने आज की जो अपनी वीडियो कवर की वो एयरपोर्ट से रिलेटेड जो सिक्योरिटी सर्विसेज रहेंगी, सिक्योरिटी सिस्टम रहेगा, वाटर मैनेजमेंट रहेगा, उसके बारे में डिस्कस किया आप, आपसे। हम एयरपोर्ट से रिलेटेड वीडियो आपको आगे भी लाते रहेंगे। आज की इस वीडियो से रिलेटेड अगर कोई आपको क्वेरी है तो आप हमें कमेंट के माध्यम से, व्हाट्सएप के माध्यम से, कॉल के माध्यम से पूछ सकते हैं साथियों। एयरपोर्ट से रिलेटेड वीडियो आपको रेगुलर वीकली अपडेट्स मिलते रहेंगे, क्या प्रोग्रेस है, क्या हो रहा है अभी एयरपोर्ट पे, और अगर कोई लेटेस्ट न्यूज आता है तो उस पर भी आपको वीडियो मिलेगी। साथियों, मेरा नाम KAPIL YADAV, हमारी कंपनी का नाम Gurudev real estate developers private limited. हम Yamuna Expressway पे रीसेल में सेल परचेज का काम करते हैं। अगर आपको नीड है Yamuna Expressway पे इन्वेस्टमेंट की तो आप Gurudev real estate developers private limited को अप्रोच कर सकते हैं। Gurudev Real Estate आपको बेस्ट से बेस्ट और ट्रांसपेरेंसी के साथ डील देती है। तो साथियों, आज की वीडियो को मैं अपनी को करता हूं समाप्त। मैंने आपको एक एयरपोर्ट से रिलेटेड एक प्रॉपर डिटेल में जानकारी दी। कल किसी दूसरे टॉपिक पे बात करेंगे, दूसरी वीडियो में हम मिलते हैं आपको। आज की वीडियो को करते हैं समाप्त। नमस्कार साथियों।